हेलो एवरीवन, आज है मंगलवार 7 फरवरी 2023 और इस वीडियो में बात करेंगे अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड के शेयर के बारे में। अदानी ग्रुप की एक कंपनी है और आज ही कंपनी अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट के साथ आई। नंबर्स अच्छे थे और शेयर प्राइस में भी आज एक तेज़ी देखने को मिली। शेयर तीन सौ सत्तासी रुपये पंद्रह पैसे पे बंद हुआ। ऐसे में क्या करना चाहिए ambuja cement के शेयर में? क्या इस शेयर को अभी खरीदना चाहिए या कुछ इंतज़ार करना चाहिए? रिजल्ट्स कैसे थे, सारी बातें बताऊंगा डिटेल में इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के आने के बाद से अदानी ग्रुप के शेयर्स में कोहराम मचा हुआ है। अदानी ग्रुप के सारे शेयर्स की अच्छी खासी पिटाई हुई है और पिछले एक महीने में ambuja cement के शेयर में भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। 26% से ज़्यादा की गिरावट ये शेयर पिछले एक महीने में दिखा रहा है। बाकी अदानी ग्रुप के शेयर्स की तरह ही इस शेयर की भी पिटाई हुई है। अगर बात की जाए तो हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के आने के बाद से जो कोहराम मचा अदानी ग्रुप में, उसके बाद से सारे शेयर्स पिटे हैं अदानी ग्रुप के। उसके बाद सिटी ग्रुप ने भी अदानी के बॉन्ड्स को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया एज कोलैटरल। क्रेडिट सुसी ने भी कुछ इसी तरह की बात कही, लेकिन आज के दिन ambuja cement ने अच्छे नंबर्स दिए हैं और इससे मार्केट का सेंटीमेंट भी इंप्रूव हुआ है। 46% का ग्रोथ देखने को मिला है प्रॉफिट में। तीन सौ उनहत्तर करोड़ का नंबर है ambuja cement का। तो नंबर्स कंपनी ने अच्छे दिए हैं। अगर रिजल्ट को थोड़े और डिटेल में देखा जाए तो 46% का जंप देखने को मिला है नेट प्रॉफिट में। तीन सौ उनहत्तर करोड़ का फिगर है और यही फिगर पिछले साल दो सौ तिरपन करोड़ का था दिसंबर क्वार्टर में। तो 46% का जंप प्रॉफिट में है। वहीं रेवेन्यू में भी 11% का जंप देखने को मिला है। नंबर से चार हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ का Q three F Y twenty three में और Q three F Y twenty two में ये नंबर था 3,740 करोड़ का। तो कंपनी ने रेवेन्यू के फ्रंट पे भी और प्रॉफिट के फ्रंट पे भी अच्छा करके दिखाया है। तो अंबुजा सीमेंट्स ने आज अच्छे नंबर्स दिए हैं और आज के दिन शेयर के प्राइस में भी एक तेज़ी देखने को मिली है। अगर ambuja cement के शेयर की बात की जाए तो आज कंपनी का ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी हाई था। चार करोड़ सत्ताईस लाख तेईस हज़ार सात सौ इक्कीस शेयर्स का ट्रेड तो सिर्फ एनएसई पे हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग वॉल्यूम था अंबुजा सीमेंट्स के शेयर का और डिलीवरी वॉल्यूम भी काफ़ी हाई था। एक करोड़ उनचासी, एक करोड़ उनचालीस लाख शेयर्स का डिलीवरी हुआ है सात फरवरी को। इकतीस परसेंट के आसपास का डिलीवरी वॉल्यूम है सात फरवरी का। तो अच्छे खासे क्वांटिटी में शेयर्स का ट्रेडिंग भी हुआ है और शेयर का डिलीवरी भी हुआ है। तो ambuja cement के शेयर में लोग इंटरेस्ट तो ले रहे हैं। इतना हाई ट्रेडिंग वॉल्यूम और डिलीवरी वॉल्यूम दिखाता है कि शेयर को काफ़ी ज़्यादा लोग ट्रेड भी कर रहे हैं और डिलीवरी में भी ले रहे हैं। अगर कंपनी की बात की जाए तो कंपनी का जो पी है वो 25.18 का है, जबकि सेक्टर पी है 13.21 का। तो शेयर महंगा ज़रूर है ambuja cement का पी के हिसाब से अगर मैं सेक्टर पी से कंपेयर करता हूं। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 63.22% की है, म्यूचुअल फंड्स की हिस्सेदारी 7.79 परसेंट की है, डोमेस-, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की 9.20 परसेंट की, एफ आई एस की 10.66 परसेंट की और रिटेल एंड अदर्स की 9.13 परसेंट की हिस्सेदारी है। तो मेजॉरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर है। और अंबुजा सीमेंट्स का एक्विजिशन हुआ था पिछले साल, अ, अदानी ने इस कंपनी को एक्वायर कर लिया था और आज, अ, अदानी ग्रुप के बहुत सारे शेयर्स में तेजी देखने को मिली। लीड किया adani enterprises में और adani enterprises के शेयर में 15% से ज़्यादा की तेजी देखने को मिली। अठारह सौ तेरह रुपये पे ये शेयर क्लोज हुआ। दूसरा अदानी विल्मर, ये शेयर तीन सौ अंठानवे रुपये नब्बे पैसे पे बंद हुआ, पाँच परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिली और 8 फरवरी यानी कल के दिन अदानी विल्मर अपने रिजल्ट्स के साथ आ रही है। एडिबल ऑयल में मार्केट लीडर है अदानी विल्मर, तो देखना होगा कि अदानी विल्मर किस तरह का रिजल्ट करती है। adani ports ने आज रिजल्ट्स पेश किए, रिजल्ट्स ठीक ठाक थे और शेयर में थोड़ी बहुत तेजी देखने को मिली, दस रुपये पचास पैसे के आसपास की तेजी थी। पाँच सौ पचपन रुपये पंचानवे पैसे पे ये शेयर क्लोज हुआ। पर अदानी ग्रुप के बाकी शेयर्स में आज भी कमजोरी देखने को मिली। अदानी पावर का शेयर एक सौ तिहत्तर रुपये पे क्लोज हुआ, पाँच परसेंट की गिरावट। अदानी ग्रीन का शेयर आठ सौ चौवालीस रुपये के आसपास क्लोज हुआ, पाँच परसेंट की गिरावट। और अदानी ट्रांसमिशन के शेयर में भी मामूली गिरावट देखने को मिली। सोमवार को यह कंपनी अपने रिजल्ट्स के साथ आई थी और रिजल्ट्स अच्छे थे, फिर भी शेयर में गिरावट देखने को मिली। और रीज़न बिल्कुल साथ है, साफ है, अदानी ग्रुप के वही शेयर्स को लोग अब खरीदेंगे जिनके वैल्यूएशंस अच्छे हैं, जिनके वैल्यूएशंस महंगे हैं उन शेयर्स को लोग हाथ नहीं लगाएंगे। और अदानी ट्रांसमिशन की बात की जाए या अदानी पावर की बात की जाए या अदानी ग्रीन की बात की जाए, इनके वैल्यूएशंस अभी भी महंगे हैं। लेकिन ambuja cement ने आज अच्छे नंबर्स दिखाए और शेयर में एक स्पाइक भी देखने को मिला। और जिस तरह से बुरी खबरों का दौर था पूरी अदानी ग्रुप को लेकर, उसमें ambuja cement के शेयर में भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है पिछले एक महीने में, पर कंपनी ने अच्छे रिजल्ट्स करके दिखाए हैं। हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के बाद पूरे अदानी ग्रुप का सेंटिमेंट खराब था और आज इस शेयर में हाई ट्रेडिंग वॉल्यूम और हाई डिलीवरी वॉल्यूम यही दिखलाता है कि लोग इस शेयर में इंटरेस्ट ले रहे हैं। चार करोड़ से ज़्यादा शेयर्स का ट्रेड हुआ है सिर्फ एनएसई पे। लार्ज कैप कंपनी है ambuja cement, पचहत्तर हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ का मार्केट कैप है, तो एक लार्ज कैप कंपनी है। डिलीवरी वॉल्यूम हाई है, ट्रेडिंग वॉल्यूम हाई है और मेजॉरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर हैं। पैंतालीस परसेंट एनालिस्ट टिकर टेप पे इस शेयर को खरीदने की सलाह दे रहे हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के आने के बाद से पूरी दुनिया भर से बुरी खबरों का दौर चल रहा था अदानी ग्रुप को लेकर। ऐसे में अच्छी खासी पिटाई हुई है, अ, अदानी ग्रुप के शेयर्स की और अभी भी खबरें आ ही रही हैं। ऐसे में मुझे लगता है कि ambuja cement के शेयर में अभी थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए। मुझे ये शेयर तीन सौ चालीस, अ, रुपये या उसके नीचे अच्छा लगता है। मुझे लगता है अभी इस लेवल पे इस शेयर को नहीं खरीदना चाहिए, थोड़ा और इंतज़ार करना चाहिए। अगर ये शेयर नीचे के लेवल्स पे मिलते हैं तो मुझे लगता है ये एक अच्छा बाई होगा, क्योंकि सीमेंट एक सीमेंट सेक्टर में काफ़ी ग्रोथ की उम्मीद है। जिस तरह से हमारे देश में कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ चल रही हैं, सीमेंट सेक्टर को बूस्ट मिल सकता है। ऐसे में ambuja cement एक अच्छा बेट साबित हो सकता है, पर मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत इंतजार करना चाहिए। जिस तरह अदानी ग्रुप के ऊपर में आज भी खतरे के बादल मंडरा रहे हैं और किसी भी तरह का बुरा खबर दोबारा आ सकता है, ऐसे में थोड़ा इंतजार करना ज़रूरी है। वैसे आज adani enterprises के शेयर ने अच्छी तेज़ी दिखाई, साथ ही adani wilmar के शेयर ने भी तेज़ी दिखाई और adani enterprises के 20,000 करोड़ के एफपीओ को कॉल ऑफ करने के बाद जिस तरह से मार्केट सेंटीमेंट खराब हो गया था, उसके बाद से मार्केट सेंटीमेंट थोड़ा बहुत तो सुधर रहा है अदानी ग्रुप के लिए। और आज ambuja cement ने अच्छा नंबर दिखाया है। सोमवार के दिन अदानी ट्रांसमिशन का भी नंबर आया था और वो भी नंबर अच्छे थे। आज adani ports के नंबर भी ठीक ठाक ही थे। ऐसे में अदानी ग्रुप की कंपनीज अच्छे नंबर के साथ आ रही है और ambuja cement के शेयर में आज तेजी देखने को मिली। आज के सेशन में ये शेयर चार सौ छह रुपये सत्तर पैसे पे तक गया था, लेकिन उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। रिजल्ट के बाद जरूर एक स्पाइक देखने को मिला इस शेयर में और तीन सौ सत्तासी रुपये के आसपास ये शेयर क्लोज हुआ है, पर पिछले एक महीने में ठीक ठाक पिटाई हो चुकी है इस शेयर की। मुझे लगता है थोड़ा वेट करना चाहिए। 350 340 के रेंज में जब ये शेयर आता है तो ये एक अच्छा बाई साबित हो सकता है। सीमेंट सेक्टर में काफ़ी ग्रोथ की उम्मीदें हैं। अदानी ग्रुप ने इस कंपनी को एक्वायर किया था पिछले साल और उसके बाद इस शेयर में ज़रूर एक तेज़ी देखने को मिली थी, एक स्पाइक देखने को मिला था इस शेयर के प्राइस में। पर जिस तरह से हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के आने से बा, के बाद से बुरी खबरों का दौर चल रहा है अदानी ग्रुप के लिए, उसमें उसमें अभी ambuja cement के शेयर के अच्छे रिजल्ट का क्या इफेक्ट होगा वो देखना होगा। आ, कल adani wilmar का रिजल्ट है, साथ ही अदानी पावर के रिजल्ट है, तो अदानी ग्रुप से जुड़े न्यूज़ और रिजल्ट्स लगातार आ रहे हैं। मैं भी आपको अपडेट करके रखूंगा अपने इस चैनल पे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया फ्रेंड्स तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.